दोस्तों अगर आपके फोन की बैटरी लाइफ खराब हो गई है, बहुत जल्दी खतम हो जाती है, देखते ही देखते ही 100% से 0% हो जाता है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा important है, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूँ फोन की कुछ ऐस सिक्रेट सेटिंग जिससे आपको तुरंत बंद कर देना है, और उस सेटिंग को बंद करते हैं, दोस्तों आपके फोन की बैटरी लाइफ पहले जैसा नॉर्मल हो जाएगा और लंबे समय तक चलने लगेगा, तो ज़्यादा टाइम नहीं लोगा चले मिस वीडियो को स्ट सेटिंग बंद करने से हमारे फोन की बैटरी लाइफ इंप्रूब हो जाएगी एंड लंबे समय तक चलेगी, तो उसके लिगाई समा जाते हैं सिंप्ली सेटिंग में, अब दोस्तों यहाँ पी जो सेटिंग बताने जा रहा हूँ, उसके बारे में काफी लोगों को पता हो आपके फोन की बैटी लाइफ खराब ना हो, लंबे समय तक चले या फिर खराब हो गई है, उसे ठीक करना चाहते हो, तो यह सभी सेटिंग को आपको करना है, जो सबसे पहली सेटिंग है गाईज, ओ आपको नीचे मिल जाती है, अकाउंट वाले ओप्शन में, यहाँ पे गुइमिल में आना है, यहाँ पे अकाउंट टिंग ओप्शन दिया कहा है, आपको यहाँ पे दो स्थोड़के बाकी सब सेटिंग को बंद कर देना है, जैसे कि सबसे पहले हम कॉण्टेक को छोडवढ देते हैं, यहाँ पे राइब का भी बंद कर देना है इज़िमिल, य इसे छोड़के अगर आप बाकी setting बंद कर दोगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे 50% बैटी का फायदा होने वाला है सोच लो guys यह कितना important setting है second important setting जिससे दोस्तों हमारे phone की बैटी बहुत ज़्यादा खतम होती है और है दोस्तों हमारे phone का internet यहाँ दोस्तों एक बार आप पूरा दिन internet बंद करके अपने mobile phone को use करो आप देखोगे 90% आपके phone की बैटी life increase हो जाएगी मनलब कि internet की वज़े से बहुत ज़्यादा हमारे phone की बैटी खतम होती है तो try करो guys जब आपको internet use नहीं करना है ना तब यह जो mobile data है इसे बंद करके रखो भले ही आप Wi-Fi Bluetooth on करके रखोगे चलेगा लेकिन जो data है ना इसे कभी भी on करके मत छोड़ना अगर आप on करके छोड़ोगे ना तो आपको बता दो यह 15-20 मिनट में आपके phone की बैटी को आधा खतम कर देगा पता भी नीचे लेगा तो कभी भी आप इसे जो है on करके मत छोड़ना यह हो गई guys हमारी second setting अब दोस्तों मैं आपको third end सबसे ज़्यादा important setting बताने जा रहा हूँ जोगी दोस्तों हमें मिल जाता है display वाले setting के अंदर यहाँ पर दोस्तों एक setting दिया रहता है dark theme आप देख सकते हो यह setting हमारे phone में by default दिया रहता है लेकिन वही बात आती है कि इसे भी लोग ignore करते हैं use नहीं करते हैं तो आपको दोस्तों ignore नहीं करना है आपको तूरंत अपने phone में अगर लंबे समय तक battery को use करना है तो dark theme को on करना है इसे on करने से दोस्तों आपको 50% battery का बोल सकते हो benefit होगा और आपके phone का जो battery है नहीं बहुत लंबे समय तक चलेगा एक बार charge करोगे तो तो ये setting बहुत ज़्यादा important है इसे भी आपको on कर लेना है and guys fourth setting जो कि हम सभी के phone में दिया रहता है मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ आप देख सकते हो battery बैटरी नाम की एक setting हम सभी के phone में दी रहती है तो दोस्तों ये गलती आपको नहीं करनी है आपको हमेशा आपने phone में battery saver को on करके रखना है इसे on करने का फायदा होगा guys आपके phone की जो battery life है न वो बहुत लंबे समय तक चलेगी and बड़े easy तरीके से आप अपने phone की battery life को increase कर पाओगे उसके सासता जब आप इसे back करोगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको background power consumption का option मिल जाता है तो यहाँ पर जैसे मैंने सब का बंद कर रखा है न ऐसे ही दोस्तों आपको भी सब का बंद कर देना है ताकि background में कोई भी application हमारे phone का जो power यानी की battery है उसे use ना कर पाए आप देख सकते हो मैंने line से सब का बंद करके रखा है तो इससे मुझे फायदा यह होता है कि मेरे phone की battery ना लब में समय तक चलती है एक बार charge करता हूँ दो से तीन दिन तक आराम से चल जाती है तो यह सब दोस्तों आपको follow करना है मुझे पता है मैंने जो trick बताए या फिर जो भी setting बताई हो सब normal है उसके बारे में सभी लोग जानते है लेकिन बात वही आती है ignore वाली या फिर use ना करनेगी तो अगर एक बार आप इसे use करोगे यह charge setting एक बार try करो और उसके बार आके आप नीचे कमरक्स में बताना आपको कितना ज़्यादा फायदा हुआ है अगर फायदा हुआ है तो जाते जाते एक like कर दिना अगर आप एक नए viewer हो तो इस channel को subscribe कर लो क्योंकि यहाँ पर आपको में कर दो एक रच्छ्ण करने एक